पाई, चिंताया जायते दुख पन नाणियते हैती निश्चाई, त्याहीन है सुखी शांत है सर्वत्रगल इतस्प्री है, इस श्लोक के माध्यम से श्री कृष्ण बता रहे हैं कि चिंता से दुख की उत्पत्ती होती है और किसी अन्यकारणों से नहीं, इसलिए जो व्यक्त चिंता से दूर रहता है बेई सुखी, शांत और सभी इच्छाओं से मुक्त रहता है, इसलिए चिंता को कभी भी अपने उपर हावी नहोने दे क्यूंकि इससे किवल दुख की प्राप्ती होती है, माना अपमायो स्तल्य स्तल्यो मित्रारी पक्षयो, सर्वारंभ प्रत्या गी गुणाती तहसा उच्छीयते, इस श्लोक में यह बताया गया है कि जो व्यक्ति मान अत्वा अपमान में एक सम्मान व्यावार करता है, जो मित्र और प्रती पक्ष में रहते हुए भी सम्मान रूप से कारे करता है, जो किसी प्रकार के अभिमान से रहित है उसे अत्वा गुणवान व्यक्ति माना जाता है, इसलिए किसी भी परिस्थती में अपना व्यावार और सहियम नहीं खोना चाहिए